हेलो स्टूडेंट, तो हम लोग सल्तनत काल में अभी तुगलक वंश पे चल रहे हैं, 1320 से तेरह सौ अंठानवे ईस्वी तक। 5 सितंबर 1320 को खुसरो खां को पराजित कर कर गाजी मलिक या तुगलक गाजी गयासुद्दीन तुगलक के नाम से 8 सितंबर 1320 ईस्वी को दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। तो पूछेगा कि तुगलक वंश का संस्थापक कौन था, तो गयासुद्दीन तुगलक था, ठीक है। तो गयासुद्दीन, गयासुद्दीन ने अलाउद्दीन के समय में, समय में लिए गए अमीरों की भूमि को पुनः लौटा दिया, ये ठीक है ना। और फिर जो ये ले लिया था अमीरों की सारी भूमि को, वो फिर से लौटा दिया। इसने सिंचाई के लिए कुएं और नहरों का निर्माण करा। संभवतः नहरों का निर्माण करवाने वाला गयासुद्दीन प्रथम शासक था। ये क्वेश्चन बीपीएससी में पूछता है, ठीक है ना, कि नहरों का निर्माण करवाने वाला जो प्रथम शासक था वो कौन था, तो गयासुद्दीन तुगलक था, ठीक है ना। गयासुद्दीन तुगलक ने दिल्ली के समीप स्थित पहाड़ियों पे तुगलकाबाद, ये वाला तुगलकाबाद अभी भी दिल्ली में, अगर आप कोई दिल्ली जाए गए होंगे जानते होंगे, नाम का एक नया नगर स्थापित किया था। रोमन शैली में निर्मित इस नगर में एक दुर्ग का निर्माण भी हुआ था। इस दुर्ग को छप्पन कोट के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन पूछ देगा कि छप्पन कोट कहाँ है, तो तुगलकाबाद दिल्ली में है, ठीक है ना। अब ये होता है कि ये जो है मोहम्मद बिन तुगलक आएगा बाद में, उसका क्या क्या काम था। मोहम्मद बिन तुगलक आगे पढ़ते हैं, उसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक, ये गयासुद्दीन तुगलक है, कंफ्यूज नहीं हो गया। मोहम्मद बिन तुगलक इस तुगलक वंश का ही एक राजा था, उसके बारे में दिया हुआ, उसके बारे में देख लीजिए। मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा क्रियान्वित क्रमशः चार योजनाएं थी। एक दोआब क्षेत्र में कर वृद्धि कर दिया, फिर राजधानी परिवर्तन किया, सांकेतिक मुद्राओं का प्रचलन किया, खुरासन और कराचील का अभियान किया। ये अब बाद में पढ़ते हैं तो देखते हैं कि तो मोहम्मद तुगलक साहब उसी को कहा जाता है, वो थोड़ा सा मेंटल डिसेबल टाइप का राजा था, कुछ भी करता था, कुछ सोचता नहीं था कि हम क्या करने जा रहे हैं क्या नहीं करने जा रहे हैं, उस टाइप से। तो उसका बहुत हिस्ट्री में नाम है। गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु 1325 में बंगाल के अभियान से लौटते समय जूना खान द्वारा निर्मित लकड़ी के महल में दबकर हो गई। तो ये पूछेगा कि किस, कौन वो लकड़ी का जो महल निर्मित किया था, तो जूना खां किया था, ठीक है ना। गयासुद्दीन के बाद जूना खां मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से दिल्ली के सिंहासन पे बैठा, ठीक है ना। अब कौन बैठा, तो यही जूना खां का ही नाम था, मोहम्मद बिन तुगलक का ही नाम था जूना खां। मध्यकालीन सभी सुल्तानों में मोहम्मद बिन तुगलक सर्वाधिक शिक्षित, विद्वान और योग्य व्यक्ति था। ऐसा कहते हैं कि योग्य व्यक्ति था, लेकिन डिसीजन लेने में भारी बेवकूफ़ी करता था। मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी सनक भरी योजनाओं, क्रूर कृत्यों एवं दूसरे के सुख दुख के प्रति उपेक्षा का भाव रखने के कारण स्वप्नशील, पागल और रक्त पिपासु भी कहा गया। ये क्वेश्चन पूछ देगा कि स्वप्नशील, पागल और रक्त पिपासु किस ये सल्तनत को, ये राजा को कहा गया, तो आप बोलेगा मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि के विकास के लिए अमीर कोही, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है बीपीएससी कि अमीर कोही का मतलब क्या होता है, नामक एक नवीन विभाग विभाग की स्थापना की, तो कृषि के विकास के लिए, ठीक है ना। मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से देवगिरी स्थानित कर दिया और इसका नाम दौलताबाद रखा। दिल्ली से साउथ इंडिया चला गया, देवगिरी, दौलताबाद। सांकेतिक मुद्रा के अंतर्गत मोहम्मद बिन तुगलक ने कांसा मतलब फरिश्ता, कांसा को फरिश्ता के अनुसार, तांबा बर्नी के अनुसार, बर्नी जो राइटर था उसके धातुओं के सिक्के चलवाए जिनका मूल्य चांदी के रुपये टंका के बराबर होता। चांदी के, चांदी का जो रुपया होता था उसको टंका भी बोला जाता था, तो टंका के बराबर था। एडवर्ड थॉमस ने मोहम्मद बिन तुगलक को प्रिंस ऑफ मनियर्स की, ये पूछेगा, देखिए स्टेटमेंट है कि प्रिंस ऑफ मनियर्स जो है मोहम्मद बिन तुगलक को कौन बोला था, तो एडवर्ड थॉमस बोला था। कौन बोला था? एडवर्ड थॉमस, ठीक है ना। अफ्रीका, अफ्रीकी मोरक्को <clears throat> यात्री इब्न बतूता लगभग 1333 में भारत आया। सुल्तान ने इसे दिल्ली का काजी नियुक्त कर दिया, ठीक है ना। 1342 में सुल्तान ने इसे अपने राजदूत के रूप में चीन भेजा था। इब्न बतूता कहाँ का था ये पूछेगा, अफ्रीका मोरक्को का यात्री था, वो इसके राज में आया, वो बहुत इंटेलिजेंट था, तो इसके लिए ऐसा सुल्तान को लगा कि दिल्ली का काजी के रूप में इसे नियुक्त। इब्न बतूता की पुस्तक रेहला, ये भी बीपीएससी में पूछा हुआ है, ठीक है ना। मोहम्मद बिन तुगलक के समय की घटनाओं का वर्णन है। इसने अपनी पुस्तक में विदेशी व्यापारियों के आवागमन, डाक चौकियों की स्थापना यानी डाक व्यवस्था और गुप्तचर की व्यवस्था के बारे में लिखा। ये भी क्वेश्चन पूछेगा कि मोहम्मद बिन तुगलक के समय विदेश व्यापारियों का आवागमन, डाक चौकियों की स्थापना, डाक व्यवस्था और गुप्तचर व्यवस्था के बारे में किसने लिखा, तो इब्न बतूता ने लिखा। किस पुस्तक में लिखा, तो रेहला में लिखा। मोहम्मद बिन तुगलक ने जिन प्रभासुर नामक जैन साधु के साथ विचार, विचार विमर्श करता था, जिन मतलब जैन धर्म के थे, तो प्रभासुर नामक जैन साधु के साथ विचार विमर्श किया करता था, ये भी पूछ सकता है। मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु 20 मार्च 1391 को सिंध जाते समय थट्टा के निकट गोडाल में हो गई। ये बेचारे अब गए। <clears throat> मोहम्मद बिन तुगलक के शासन काल में ही दक्षिण में हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने 1336 में स्वतंत्र राज्य विजयनगर की स्थापना की थी। तो ये पूछेगा कि जब विजयनगर की स्थापना हो रही थी तो दिल्ली सल्तनत का राजा कौन था? दिल्ली सल्तनत का राजा था मोहम्मद बिन तुगलक। महा-, महाराष्ट्र के अलाउद्दीन बहमन शाह ने 1347 में स्वतंत्र बहमनी राज की स्थापना कर दी। इसी के समय में ये समझिए विजयनगर की स्थापना हो रही थी, बहमनी राज की भी स्थापना हो रही थी, तो अलाउद्दीन बहमन शाह महाराष्ट्र में कर रहा था। मोहम्मद बिन तुगलक <clears throat> की मृत्यु पर इतिहासकार बदायूं ने लिख, लिखते हैं इतिहास, अंततः लोगों को उससे मुक्ति मिली। ये पूछेगा क्वेश्चन, अंततः लोगों को उससे मुक्ति मिली और उसे लोगों से मिली, ये किसने लिखा? बदायूनी ने लिखा, ठीक है ना। मोहम्मद बिन तुगलक शेख अलाउद्दीन का शिष्य था। वह सल्तनत का पहला शासक था जो अजमेर में शेख मोउद्दीन चिश्ती के दरगाह और बहराइच में सलार मसूद गाजी के मकबरे पे गया था। ये भी क्वेश्चन पूछेगा। मोहम्मद बिन तुगलक ने बदायूं, बदायूं में मीरन मुल्हिम, दिल्ली में शेख निजामुद्दीन औलिया, मुल्तान में शेख रुकुद्दीन, अजुधन में शेख मुल्तान आदि संतों के कब्र पे मकबरा बनवाया। अच्छा था पर कुछ डिसीजन रॉन्ग रॉन्ग ले लेता था, इसके वजह से सारा प्रॉब्लम। उसके बाद आता है फिरोज तुगलक का राज्याभिषेक थट्टा के नजदीक 20 मार्च 1391 को हुआ। पुनः फिरोज का राज्याभिषेक, ये पूछता है कि दो राज्याभिषेक कहाँ हुआ, सल्तनत काल के राजा का, तो ये इसका हुआ फिरोज का राज्याभिषेक दिल्ली में अगस्त तेरह सौ इक्यानवे में हुआ। खलीफा द्वारा इसे कासिम उल कासिम अमीर उल मुमानी की उपाधि धारण की, ठीक है ना। राजस्व व्यवस्था के अंतर्गत फिरोज ने अपने शासनकाल में 24 कष्टदायक करों को समाप्त कर केवल चार, ठीक है ना, चार कौन कौन सा है तो खराज, लगान, खुम्स, युद्ध में लूटे माल, जजिया और जकात को वसूलने का आदेश दिया। यानी 24 कष्टदायक कर को चार कर में चेंज कर दिया। फिरोज तुगलक ब्राह्मणों पर जजिया लगाने वाला पहला मुसलमान शासक था। ये भी पूछेगा कि फिरोज तुगलक ब्राह्मणों पे जजिया लगाने, जजिया करने वाला पहला मुसलमान शासक था। फिरोज तुगलक ने एक नया कर, सिंचाई कर भी लगाया जो उपज का एक सौ दसवां भाग था, ठीक है ना। सिंचाई कर लगाने वाला पहला शासक कौन था तो फिरोज तुगलक था। फिरोज तुगलक ने पांच बड़ी नहरों का निर्माण कर, नहर का निर्माण करवाया था, तो उससे वो ये भी लेने लगा था, टैक्स भी लेने लगा था। फिरोज तुगलक ने तीन सौ नए नगरों की स्थापना की। इसमें हिसार जो हरियाणा में पड़ता है, फिरोजाबाद दिल्ली, फतेहाबाद, जौनपुर, फिरोजपुर प्रमुख है। ये सब फिरोज तुगलक ने तीन सौ नए नगरों की स्थापना की, ठीक है ना। इसके शासनकाल में खिजराबाद, टोपरा गांव एवं मेरठ से अशोक के दो स्तंभ, ये क्वेश्चन बीपीएससी में पूछा हुआ है कि खिजराबाद टोपर गांव से, टोपरा गांव से और मरेठ, मेरठ के अशोक के दो स्तंभों को लाकर दिल्ली में स्थापित कर दिया, ठीक है ना। ये पूछता है कि कौन सा शासक था जो टोपरा गांव और मेरठ से अशोक का स्तंभ लाके दिल्ली में स्थापित कर दिया, तो वो था फिरोज शाह तुगलक। सुल्तान फिरोज तुगलक ने अनाथ मुस्लिम महिलाओं, विधवाओं और लड़कियों की सहायता के लिए नए विभाग दीवाने खैरात को स्थापना की, ठीक है। तो सल्तनत कालीन सुल्तानों के शासनकाल में सबसे अधिक दासों की संख्या, ये भी क्वेश्चन पूछता है, सबसे अधिक दास किसके समय, एक लाख अस्सी हजार फिरोज तुगलक के समय में थी। दासों की देखभाल के लिए फिरोज ने एक नए विभाग दीवाने बंदगान की भी स्थापना की थी। तो ये सब पढ़िएगा, दीवाने खैरात किसके लिए, दीवाने बंदगान किसके लिए, ठीक है ना, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इस इसने सैन्य पदों को वंशानुगत बना दिया, ठीक है ना। सैन्य पद था जो वंशानुगत, उसका बेटा बनेगा, फिर उसका बेटा बनेगा, ऐसे करके। इसने अपनी आत्मकथा फतुहात ए फिरोज शाही की रचना की, अपना आत्मकथा खुद लिखा और उस बुक का नाम था फतुहात ए ए फिरोज शाही। इसने जियाउद्दीन बर्नी और शम्स ए सिराज अफीक को अपना संरक्षण प्रदान किया। जियाउद्दीन बर्नी जो था वो अलाउद्दीन खिलजी के टाइम में भी था, ठीक है ना, उसी समय लिखा था तारीख फिरोज शाही। इसने ज्वालामुखी मंदिर के पुस्तकालय जो उत्तराखंड में है जहां तक मुझे पता है, इसने ज्वालामुखी मंदिर के पुस्तकालय को लूटे हुए तेरह सौ ग्रंथों में से कुछ के फारसी में विद्वान अपाउद्दीन और दलाइते फिरोज शाही नामक अनुवाद करवाया था, ठीक है ना। इसने चांदी और तांबे के मिश्रण से निर्मित सिक्के भारी संख्या में जारी करवाए और उसका नाम रखा, चांदी के सिक्का का नाम रखा आधा और तांबे का जूता विक के नाम से जाना गया, ठीक है ना। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछेगा इस तरह से रिलेट करके कि अदा और सिख जो था चांदी और तांबे के मिश्रण का सिक्का किसके समय में भारी संख्या में चलाया गया। इस पर जो जैसे पूछा था क्वेश्चन में सीडीपीओ में कि कौन सा वैसा शासक था पूर्व गुप्त गुप्तकालीन जो है, हाँ गुप्तकालीन शासक में वो कौन सा शासक था जो सोने का सिक्का सबसे ज्यादा, पूर्व गुप्तकालीन में कौन था जो सोने का सिक्का सबसे ज्यादा चलवाया था। फिरोज तुगलक की मृत्यु सितंबर तेरह सौ अट्ठासी अट्ठासी में हो गई। फिरोज काल में निर्मित खान ए जहां तेलंगानी के मकबरे की तुलना जेरूसलम में निर्मित उमर के मस्जिद से की जाती है, ये भी पूछेगा बीपीएससी में। सुल्तान फिरोज ने दिल्ली में कोटला फिरोज शाह दुर्ग का निर्माण करवाया था, ठीक है। दिल्ली में बहुत निर्माण है, आप दिल्ली में जाइएगा तो आपको लगेगा कि बहुत सारा वहाँ पे घूमने का जगह है। तुगलक वंश का अंतिम शासक नसरुद्दीन महमूद तुगलक था। इसका शासन दिल्ली से पालम तक ही रह गया था। तैमूर लंग ने सुल्तान नसरुद्दीन महमूद तुगलक के समय में तेरह सौ अंठानवे में दिल्ली पे आक्रमण किया। नसरुद्दीन के समय में मलिक कुशर्क पूर्वाधिपति की उपाधि धारण करके एक हिजड़ा मालिक सरवर ने जौनपुर में एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना कर ली, ठीक है ना। तो इस तरह से ये वंश खत्म हुआ तुगलक वंश। अब आता है सैयद वंश। सैयद वंश का देखते हैं कि क्या कहानी है। तो लेकिन इसका याद रखिएगा क्योंकि इस तुगलक वंश से क्वेश्चन भी धुआंधार आता है और इसमें दो ही राजा इंपॉर्टेंट है, एक है ये मोहम्मद बिन तुगलक, एक फिरोज तुगलक है। गयासुद्दीन तुगलक जो है वो स्थापना किया था। तो ये सबका इंपॉर्टेंट एक एक खाने जहान तेलंगानी क्या है, दीवाने ए बंदगान क्या है, दीवान ए खैरात क्या है, तो फिर अशोक का जो ये था स्तंभ था वो कौन लेके आया था, कोटला फिरोज शाह कौन लाया, ये सब एक एक वर्ड जो है आप बहुत अच्छे से कीजिएगा। इसके बाद मैं सोच रही हूँ क्योंकि बीपीएससी जिस तरह से अपना ट्रेंड चेंज कर रहा है उससे मुझे लगता है कि हिस्ट्री का जो क्वेश्चन है वो सिर्फ लूसेंट के बुक से नहीं हो पाएगा। तो मुझे लगता है कि हम लोग इसके बाद अब क्योंकि अब हमारे पास टाइम है सिक्सटी एट के लिए ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कि हम ना स्पेक्ट्रम मॉडर्न इंडिया से पढ़ाएंगे और भी बुक हम सर्च करते तो सबसे बेस्ट होगा उसको मिडिवल के लिए और जो है प्राचीन भारत के लिए वो हम करेंगे। तो अब हम शुरू करते हैं सैयद वंश चौदह सौ चौदह से लेकर चौदह सौ इक्यानवे तक। सैयद वंश की स्थापना जो किया था खिज्र खां, इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आता लेकिन इससे आ जाएगा, ठीक है ना, तो इसको ध्यान रखिए। खिज्र खां, इसने सुल्तान की उपाधि न धारण करके रैयत आला की उपाधि से ही खुश था, ठीक है ना। ये पूछेगा कि सुल्तान की उपाधि किसको नहीं मिली और उसको रैयत आला की उपाधि किसे मिली थी, तो खिज्र खां को। खिज्र खां तैमूर लंग का सेनापति था। तो देखिए तैमूर लंग किया था ना हमला उसमें तुगलक वंश के दौरान, तो उसी का सेनापति था। भारत लौटते समय तैमूर लंग खिज्र खां को मुल्तान, लाहौर और दीपाल दीपालपुर का शासक नियुक्त किया, ठीक है ना। खिज्र खां को नियमित रूप से तैमूर के पुत्र शाहरुख को भेजा करता था, ठीक है ना। मतलब कि खिज्र खां जो था नियमित रूप से जो कर है वो उसका पुत्र तैमूर लंग का पुत्र का नाम था शाहरुख, ठीक है ना, उसको भेजा था। खिज्र खां की मृत्यु बीस मई चौदह सौ इक्कीस में हो गई, ठीक है ना। खिज्र खां का पुत्र था मुबारक खां ने शाह की उपाधि धारण की। याहिया बिन अहमद सरहिंदी को मुबारक शाह का संरक्षण प्राप्त था, ये याद रखिएगा, याहिया बिन अहमद सरहिंदी।
ठीक है ना। उसको कौन संरक्षण दिया था? तो मुबारक शाह ने संरक्षण दिया था। इसकी पुस्तक तारीख ए मुबारक शाही में सैयद वंश के विषय की जानकारी मिलती है। ये पूछेगा तारीख ए मुबारक शाही में किस वंश का किस वंश की जानकारी मिलती है? तो सैयद वंश की मिलती है। और इसको लिखा कौन था? तो याहिया बिन अहमद सर हिंदी, ठीक है ना। यमुना के किनारे मुबारकबाद की स्थापना मुबारक शाह ने की थी, ठीक है ना। सैयद वंश का अंतिम शासक जो था वो अलाउद्दीन आलम शाह था और सैयद वंश का शासन करीब 37 वर्ष तक चला था। अब उसके बाद आता है लोदी वंश। ये यहाँ से लोदी वंश के बाद ही आता है जो लास्ट में इब्राहिम लोदी को हराता है, मुगल वंश की स्थापना हो जाती है। तो लोदी वंश चौदह सौ इक्यानवे से पंद्रह सौ छब्बीस और पंद्रह सौ छब्बीस में ही हुआ था पानीपत की पहली लड़ाई। लोदी वंश का संस्थापक बहलोल लोदी था। उन्नीस अप्रैल चौदह सौ इक्यानवे में बहलोल बहलोल शाह गाजी की उपाधि से दिल्ली के सिंहासन पे बैठा, ठीक है ना। अब दिल्ली का प्रथम अफगान राज्य की का श्रेय जो जाता है वो अफगान राज, याद रखिएगा अफगान का शासक था ये। तो दिल्ली पर प्रथम अफगान राज्य की स्थापना का श्रेय बहलोल लोदी को जाता है। बहलोल लोदी ने बहलोल सिक्के का प्रचलन करवाया था। वह अपने सरदारों को मकसद अली कहता था। ये सब पूछेगा वर्ड, मकसद अली कौन कहता था अपने सरदारों को? तो वो कहता था बहलोल लोदी। वह अपने सरदारों के खड़े होने पर स्वयं भी खड़ा रहता था। बहलोल लोदी का पुत्र निजाम खान सत्रह जुलाई चौदह सौ उनासी में नहीं नवासी नब्बे हाँ नवासी में सुल्तान सिकंदर शाह की उपाधि धारण करके दिल्ली के सिंहासन पे बैठा। सुल्तान सिकंदर शाह, ठीक है, कौन बैठा? तो बहलोल लोदी बैठा। 1504 में सिकंदर लोदी ने आगरा शहर की, ये पूछता आगरा शहर की स्थापना किसने की? तो सिकंदर शाह ने की, ठीक है, सिकंदर लोदी ने की, ठीक है ना, कौन किया? सिकंदर लोदी ने 1504 में। ये क्वेश्चन भी पूछेगा। भूमि के लिए मापन के प्रामाणिक तौर पे गजे सिकंदरी का प्रचलन सिकंदर लोदी ने ही किया था। गुलरुखी शीर्षक से फारसी कविताएं लिखने वाला सिकंदर ही लोदी था। ये पूछता है कि गुल गुलरुखी शीर्षक से फारसी कविताएं लिखने वाला सुल्तान कौन था? सिकंदर लोदी था। सिकंदर लोदी ने आगरा को अपनी नई राजधानी बनाया। इसके आदेश पर संस्कृत के एक आयुर्वेद ग्रंथ को फारसी में फरहंगे सिकंदरी के नाम से अनुवाद हुआ। इसने नगर कोट के ज्वालामुखी मंदिर की मूर्तियों को तोड़कर उसके टुकड़ों को कसाईयों को मांस तोलने के लिए दे दिया। इसने मुसलमानों पर ताजिया निकालने और मुस्लिम स्त्रियों को पीरों और संतों के मजार पर जाने पर प्रतिबंध लगा दिया। गले की बीमारी के कारण सिकंदर लोदी की मृत्यु 21 नवंबर पंद्रह सौ सत्रह में हो गई। इसी दिन इसका पुत्र इब्राहिम शाह, इब्राहिम जो लोदी था वो इब्राहिम शाह की उपाधि धारण करके आगरा के सिंहासन पर बैठा और 21 अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस छब्बीस को पानीपत की प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी बाबर से हार गया और इस युद्ध में वो मारा गया। बाबर को भारत के आक्रमण के लिए निमंत्रण कौन भेजा था? तो पंजाब का शासक दौलत खान लोदी, इब्राहिम लोदी के चाचा आलम खान ने भेजा था, अपने ही खानदान वाला भेज के बर्बाद कर दिए। मोठ की मस्जिद का निर्माण सिकंदर लोदी के वजीर द्वारा करवाया गया था, मोठ की मस्जिद, ठीक है ना।
अब पढ़ते हैं सल्तनत कालीन शासन व्यवस्था। केंद्रीय शासन का मुखिया कौन होता था? सुल्तान। बलबन और अलाउद्दीन के समय अमीर प्रभावहीन हो गए थे, बूढ़े लोग सब हटा दिया। अमीरों का महत्व चरमोत्कर्ष पे था लोदी वंश के शासन काल में। सल्तनत में मंत्रिपरिषद को मजलिस एक खलवत कहा जाता था। क्या कहा जाता था मंत्रिपरिषद को? मजलिस एक खलवत, ठीक है ना। मजलिस एक खास में मजलिस एक खलवत की बैठक होती थी। बार एक खास जिसमें सुल्तान सभी दरबारियों, खानों, अमीरों और मालिकों रईसियों को बुलाता था। बार आजम सुल्तान राजकीय कार्यों का अधिकांश भाग पूरा करता था, ठीक है ना। एक एक वर्ड ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद मंत्री और उससे संबंधित विभाग, ठीक है ना, ये सब भी पढ़ ही चुके हैं पहले, लेकिन देखिए वजीर को कहता था प्रधानमंत्री, राजस्व विभाग का प्रमुख उस समय कहलाता था। मुसरिफ ए मुमालिक महालेखाकार, प्रांतों और अन्य विभागों से प्राप्त आय एवं व्यय का लेखा जोखा। मजुमदार उधार दिए गए धन का हिसाब रखना, ठीक है ना। खजीन कोषाध्यक्ष, आरिज ए मुमालिक दीवान ए अर्ज और सैन्य विभाग का प्रमुख अधिकारी को कहता था आरिज ए मुमालिक, ठीक है ना, आरिज ए मुमालिक। सद्र उस सुदूर, ये सब याद रखिएगा एक एक वर्ड, ठीक है ना। धर्म विभाग और दान विभाग का प्रमुख। काजी उल कराज सुल्तान के बाद न्याय का सर्वोच्च अधिकारी, ठीक है। बरीद ए मुमालिक क्या है? गुप्तचर विभाग का प्रमुख अधिकारी, बरीद ए मुमालिक, ठीक है। आरिज ए मुमालिक कौन था? सैन्य विभाग का। बरीद ए मुमालिक कौन है? गुप्तचर विभाग का प्रमुख अधिकारी। वकील ए दर सुल्तान के व्यक्तिगत सेवाओं की देखभाल करने वाला। दीवाने खैरात पढ़े दान विभाग, दीवाने बंदगान दास विभाग, दीवाने इस्तिहाक पेंशन विभाग, ठीक है ना, उस समय जो बोलते थे अभी जो है। और दीवाने मुस्तक राज, दीवाने मुस्तक राज वित्त विभाग अलाउद्दीन खिलजी, दीवाने कोई कृषि विभाग मोहम्मद, ये किसके, कौन ये सुल्तान था जो बनाया था? दीवाने मुस्तक राज वित्त विभाग अलाउद्दीन खिलजी बनाया था, ये भी पूछेगा। दीवाने को ही कृषि विभाग कौन बनाया? मोहम्मद तुगलक बनाया था। दीवाने और सैन्य विभाग कौन बनाया था? तो बलबन बनाया था। दीवाने बंदगान फिरोज शाह तुगलक, दीवाने खरात फिरोज तुगलक और दीवाने इस्तिहाद फिरोज तुगलक। दिल्ली सल्तनत अनेक प्रांतों में बटा हुआ था, इसे इक्ता या सूबा कहा जाता था, ठीक है ना। और यहाँ यहाँ का शासन नायाब या वली या मुक्ति द्वारा संचालित होता था। इक्ताओं को शिको जिलों में विभाजित किया गया, जहां प्रमुख अधिकारी को सिकदार होता था, जो एक सैनिक अधिकारी होता था। राजस्व कर का व्यवस्था, उस्र क्या कहलाता था? मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमि कर, जमीन का कर। खराज गैर मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमि कर, ठीक है। जकात मुसलमानों पे धार्मिक कर, संपत्ति का चालीसवां भाग। और जाजी जा, जजिया जो था गैर मुसलमानों पे धार्मिक कर था, ठीक है ना। खम्स जो कहलाता था वो कुछ यह लूटे हुए धन, खानों और भूमि में गड़े हुए खजानों से प्राप्त संपत्ति का एक बटा पांचवा भाग जिसपे सुल्तान का अधिकार था, शेष चार बटा भाग वह सैनिक और खना खजाने प्राप्त करने वाले व्यक्ति का अधिकार होता था। परंतु फिरोज तुगलक ने को छोड़कर अन्य सभी शासक ने चार बटा पांच हिस्सा स्वयं अपने लिए रखा। सुल्तान सिकंदर लोदी ने गड़े हुए खजानों से कोई हिस्सा नहीं लिया, ये पूछेगा, ठीक है ना।
ये नहीं लिखा। सिक्कों को परगनों में विभाजित किया गया और अमील परगने का मुख्य पदाधिकारी होता था और मुशरिफ लगान को निश्चित करने वाला अधिकारी होता था। ये सब इंपॉर्टेंट है कि कौन मुख्य अधिकारी होता था परगना का और कौन होता था मुशरिफ लगान को क्या करने का काम था। एक नगर या सौ गांव का शासन का देख रेख जो करता था उसे अमीर ए सदा नामक अधिकारी करता था, ठीक है ना। प्रशासन की सबसे छोटी इकाई जो होती थी वो ग्राम होती थी। सुल्तान की सुल्तान की अस्थायी सेना को खास खेल नाम दिया गया। क्या दिया गया? खास खेल। क्या दिया गया? खास खेल। मंगोल सेना के वर्गीकरण की दशमलव प्रणाली को सल्तनत कालीन सैन्य व्यवस्था का आधार बनाया गया, ठीक है ना। सल्तनत काल में बारूद की सहायता से गोला फेंकने वाली मशीन को मंगलिक या अरात कहा जाता था। क्या कहा जाता था? मंगलिक या अरात का। अलाउद्दीन खिलजी ने इक्ता प्रथा इक्ता प्रथा को समाप्त कर दिया। इक्ता प्रथा को दोबारा शुरुआत कौन किया? तो फिरोज तुगलक ने किया। सल्तनत काल में अच्छी नस्ल के घोड़े तुर्की, अरब और रूस से मंगाए जाते थे। हाथी मुख्यतः बंगाल से मंगाए जाते थे। सल्तनत कालीन कानून शरीयत, कुरान और हदीस से परे आधारित था, ठीक है ना। मुस्लिम कानून के चार महत्वपूर्ण स्रोत थे कुरान, हदीस, इजा, इजमा और कयास, ठीक है। क्या क्या था? कुरान, हदीस, इजमा और कयास। सुल्तान सप्ताह में दो बार दरबार में न्याय करने के लिए उपस्थित होता था, ये नियम था, ठीक है ना। सल्तनत काल में लगान निर्धारित करने की मिश्रित प्रणाली को मुक्तई कहा जाता था। मुका मुक्ताई मुक्ताई। सल्तनत काल में लगान निर्धारित करने को की मिश्रित प्रणाली को मुकातई कहा जाता था, ठीक है ना। अब ये देखिए स्थान और उसका प्रसिद्धि का कारण, ये सब जगह क्यों। सरस्वती अच्छी किस्म के चावल के लिए, अनहीवाड़ा व्यापारियों के तीर्थ स्थल के रूप में, सतगांव रेशमी रजाई के लिए, आगरा नील उत्पादन के लिए और बनारस सोने चांदी एवं जड़ी के काम के लिए, ठीक है ना। अब यह था भूमि के नाप जोख करने के करने के लिए क्षेत्रफल के आधार पर लगान निर्धारित करना मसाहत कहलाता था। क्या कहलाता था? मसाहत। इसकी शुरुआत अलाउद्दीन ने की थी। पूर्णतः केंद्र से नियंत्रण रहने वाली भूमि को खालसा भूमि कहते थे। ये पूछता था जो केंद्र जिसका पूरी तरह से कंट्रोल करता है उसको कहा जाता था खालसा भूमि। अलाउद्दीन ने दान दी गई अधिकांश भूमि को छीनकर खालसा भूमि में परिवर्तित कर दिया। देवल सुल्तान काल में अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह के रूप में फेमस हुआ। देवल जो था सुल्तान काल सल्तनत काल काल में अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह के रूप में प्रसिद्ध हुआ। तो ये आपका जो है ये खत्म हो गया सल, सल्तनत काल। उसमें कौन कौन सा वंश आया सो देखिए, पहला आया गुलाम वंश, ठीक है। दूसरा कौन सा वंश आया गुलाम वंश के बाद? खिलजी वंश आया होगा, उसके बाद आया फिर तुगलक वंश आया, फिर उसके बाद सैयद वंश सैयद वंश आया, उसके बाद लोधी वंश आया, ठीक है ना। तो ये आप पूरा बढ़िया से देख लीजिए। फिर उसके कौन कौन सा उन लोग का डिपार्टमेंट था वो सब, मतलब एक एक चीज़ एक एक लाइन इसका बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा, या क्योंकि इससे क्वेश्चन भी बहुत आता है। अभी आप दिए ही होंगे दोनों एग्जाम तो आपको पता ही चल रहा होगा कि क्या क्या आता है। उसके बाद हम लोग विजयनगर साम्राज्य शुरू करेंगे और इसको ख़त्म करेंगे। अगला दिन हम कोशिश करेंगे कि जो ये है इसको ख़त्म ही करें, उसके बाद हम सीधे आएंगे मुगल साम्राज्य पे। तो चलिए इसको ख़त्म करते हैं, बढ़िया से पढ़िए। और भी आपका जो भी डिमांड है वो बताइए, जैसे कि करंट अफेयर में मैम पढ़ा दीजिए, ये मतलब जो भी है साइंस पढ़ा दीजिए, या आपको जो भी लगता है वो बताइए, हम उसको पढ़ाएंगे आपके तक, ठीक है ना। तो थैंक यू रहेगा।